हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल आदाब, कैसे हो आप लोग? मैं हूँ आपका अपना DR NAVNEET KALRA और आज लेकर आया हूँ एक ऐसा टॉपिक कुछ लोगों ने सुना होगा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि शायद कुछ लोगों के लिए बहुत नया है ये टॉपिक। मेडिकल फील्ड वालों के लिए भी कुछ लोगों के लिए नया होगा। मैं बात कर रहा हूँ अवेक प्रोनिंग। ये क्या होता है? <laughs> अवेक प्रोनिंग, देखो ऐसा होता है, ये जो वायरस है कोविड वायरस, ये ज़्यादातर जगह जो डेथ होती है इन वायरस की वजह से वो होती हैं मेनली आपके लंग्स का के ऊपर असर आता है, जिसको बोलते हैं निमोनिया हो गया, ए आर डी एस हो गया। लंग्स काम करना बंद कर देते हैं, ऑक्सीजन लेवल इतना ड्रॉप कर जाता है कि बाकी ऑर्गन पे भी असर आ जाता है और पेशेंट गया। और कुछ जगहों पे जाते इंट्यूबेट कर दिया जाता है, वेंटिलेटर पे डाल दिया जाता है। अब वेंटिलेटर के साथ एक अपनी अलग समस्या है, कुछ और भी है। उसका रीज़न क्या है कि वेंटिलेटर से एसोसिएटेड कॉम्प्लिकेशन भी बहुत होती हैं, सच बात यह भी है। और वेंटिलेटर से एसोसिएटेड निमोनियाज होते हैं, बड़ी सारी कॉम्प्लिकेशन वेंटिलेटर से जुड़ी हुई हुई भी होती हैं, इसलिए इंट्यूबेट करना कोई आसान काम नहीं होता। कुछ पेशेंट निकल आते हैं, कुछ नहीं निकल पाते। अब करें क्या? पेशेंट आपके पास आया, पेशेंट की ऑक्सीजन लेवल कम है, तो एक नया रास्ता ढूंढा गया। हालाँकि रास्ता पुराना है लेकिन अब यूज़ करना शुरू कर दिया है। आ, कुछ हॉस्पिटल्स ने यूज़ किया दिल्ली में बड़े अच्छे ढंग से, और क्या हुआ उसको बोलते हैं अवेक प्रोनिंग। मतलब क्या? मतलब बताता हूँ। एक पेशेंट है जिसको कोविड हो गया, उसका ऑक्सीजन लेवल ड्रॉप कर रहा है। चलो मान लिया कोविड नहीं भी है तो भी उसके लंग्स पर असर आया और उसका ऑक्सीजन लेवल कम हो गया। आपने देखा कि 85% है, 80% है, लेकिन पेशेंट को प्रॉब्लम नहीं है, पेशेंट ठीक ठाक है, बात कर रहा है, लेकिन उसका ऑक्सीजन लेवल ड्रॉप कर रहा है। आपने बीपी देखा, बीपी भी ठीक है। आपने उसका हार्ट रेट देखा, वो भी ठीक है, हल्का फुल्का बढ़ा हुआ है। मतलब ज़्यादा सीरियस प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन नहीं है, सिर्फ ऑक्सीजन लेवल गड़बड़ हो गया। तो ऐसे पेशेंट होते हैं जो अचानक से कंडीशन ख़राब होती है और वेंटिलेटर पे आ जाते हैं। अब इसमें दो केस हो सकते हैं। इसमें तो या तो डॉक्टर डर के मारे पहले ही इंट्यूबेट कर दें कि इससे पहले कि पेशेंट, क्योंकि कई बार पेशेंट ऐसी कंडीशन में चले जाते हैं जहाँ पे इंट्यूबेट करना भी मुश्किल हो जाता है, उनका बीपी इतना ड्रॉप कर जाता है, तो कई बार अर्ली इंट्यूबेशन हो जाता है, मतलब जल्दी से ही वेंटिलेटर पर डाल दिया जाता है। लेकिन मैंने फिर बोला क्योंकि ये पेशेंट ऐसे हैं जहाँ पे और कोई प्रॉब्लम नहीं है सिवाय ऑक्सीजन लेवल कम है, हल्का फुल्का हार्ट रेट ज़्यादा है, हल्की फुल्की छोटी मोटी प्रॉब्लम है, लेकिन पेशेंट बिल्कुल होश में है, कॉन्शियस है, तो इस पेशेंट को वेंटिलेटर पर क्यों डालें अगर हम उसको वैसे बचा सकते हैं। ऑक्सीजन देने शुरू किया तो ऑक्सीजन देने के बाद भी उसका नहीं सेचुरेशन ठीक हो रहा है, अभी भी 85% बना हुआ है, 80% बना हुआ है। तो आया ये कंसेप्ट अवेक प्रोनिंग का। ये क्या होता है मालूम है?
ये होता है कि हम ऑक्सीजन तो देते हैं, ठीक है, लेकिन उसकी पोजीशन चेंज कर देते हैं पेशेंट की। लेकिन इसका फ़ायदा क्या है? जनरली क्या होता है, पेशेंट जब हमारे पास हॉस्पिटल में आता है तो अपनी कमर के बल पे लेटा रहता है बेड पे, लेकिन ये देखा गया जब वो सीधा लेटता है तो उसके ऑक्सीजन जो लंग्स होते हैं उसके कुछ पार्ट ज़्यादा इन्फ्लेट हो जाते हैं, जिसको एल्वियोलाई बोलते हैं। एल्वियोलाई एक सेल्स होती हैं लंग्स की। तो ये देखा गया कि कहीं पे वो कोलैप्स पड़े हुए हैं, काम नहीं कर रहे, कहीं पे ज़रूरत से ज़्यादा काम कर रहे हैं, तो सारा डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है वो अनइवन हो जाता है, एक जैसा नहीं रहता। और सिक्रीशंस भी भर जाते हैं अंदर काफ़ी सारे, बलगम जमा इकट्ठी हो गई, म्यूकस जमा हो गया। तो इंट्यूबेट करने से पहले ये नया एक कंसेप्ट आया है अवेक प्रोनिंग का, कि आप उसकी पोजीशन चेंज करते रहो, जिससे कि वो जो लंग्स के पार्ट हैं जो दब गए हैं, जो खुल नहीं रहे, वो खुल जाएं। तो बेसिकली क्या है कि एक तरह से बॉडी को यूँ हिलाना है कि इसको धक्का धुक्का मार के कुछ कर लो। तो क्या किया गया, तो पहले तो पेशेंट का प्रोफाइल चेक किया गया कि कौन से पेशेंट को हम कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं अब पेशेंट बेहोश है तो आप सोचो कि हम इसकी पोजीशन चेंज करके इसको उल्टा लिटा के, इधर उठा के, उधर लिटा के हम इसको ठीक कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। उन पेशेंट पे नहीं किया जा सकता जो पेशेंट बहुत सिक हैं, जिनका बीपी नहीं मिल रहा है, जो बातचीत नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि पेशेंट का कॉन्शियस होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपने उसको बताना पड़ेगा कि अब आप सीधे हो जाइए, अब आप इस पोजीशन में आ जाइए, अब आप इस पोजीशन में आ जाइए। तो वो पेशेंट जो होश में है, जिनका ऑक्सीजन लेवल कम हो गया है लेकिन बाकी चीज़ें ठीक ठाक हैं, कोई ज़्यादा गड़बड़ नहीं है, उनके लिए आया अवेक प्रोनिंग। इसमें क्या करते हैं, इसमें ये करते हैं, मैंने जैसे बताया कि लंग्स अनइवन काम करना शुरू कर देते हैं। लंग्स का ऊपर का पार्ट ज़्यादा काम कर रहा है, नीचे का पार्ट कम काम कर रहा है, इधर बलगम जमा हुई पड़ी है, तो हम पेशेंट को ऑक्सीजन तो देते हैं। <clears throat> तो इसमें एक हाई फ्लो ऑक्सीजन देना ज़्यादा बेटर होता है, हाई फ्लो नेजल कैनुला होता है, या फिर ऑक्सीजन के साथ एक हम इंस्ट्रूमेंट लगा देते हैं बाईपैप या सी पैप, जिसको बोलते हैं non invasive ventilation support, ventilatory support. BiPAP एक मशीन होती है जो कि आपकी अंदर की सब गैसेस को नॉर्मल करती है, या सी पैप। तो इसमें हमने क्या किया, <clears throat> इसमें <clears throat> मेन कंसेप्ट ये है कि पेशेंट को हमें अलग अलग पोजीशन में ऑक्सीजन देनी है। पहले उसको पेट के बल लिटा देते हैं, पेट के नीचे, अब मैं आपको पिक्चर दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं इसमें पेट के नीचे कुछ तकिए लगा देते हैं जिससे कि, और उसके मुंह में ऑक्सीजन लगा के उसको उल्टा लिटा देते हैं, जिससे कि उसकी पोजीशन चेंज हो जाए। और ये बार बार करते रहते हैं, पहले उल्टा लिटाया, फिर उसको तिरछा लिटाएंगे राइट साइड में, फिर लेफ्ट साइड में, फिर बिठाएंगे। तो अलग अलग पोजीशन में 30 मिनट से लेके दो घंटे तक ऐसा करते रहते हैं। और बीच बीच में बहुत ज़्यादा वॉच रखना पड़ता है इनके ऊपर, हर 10 से 20 मिनट में आपको इनका बीपी, पल्स, हर चीज़ चेक करनी है। क्यों? क्योंकि देखो कई बार पेशेंट नहीं भी इम्प्रूव हो पाते, लेकिन ये देखा कि हाँ कुछ पेशेंट में बहुत फ़ायदा हुआ। वो पेशेंट जहाँ पे कि ये लग रहा था कि ये वेंटिलेटर पे चले जाएंगे, हमने उनको वेंटिलेटर से बचा लिया। क्यों? क्योंकि जब आपने पोजीशन उसकी चेंज कर दी, उसको बाईपैप लगा दिया या सी पैप नाम की मशीन लगा दी जो वेंटिलेटर नहीं होता, जिसमें ट्यूब नहीं डालनी पड़ती, या फिर सिंपल ऑक्सीजन दे के उल्टा लिटा दिया, फिर तिरछा लिटाया, फिर ऐसे किया हर एक दो घंटे के बाद। तो ये देखा गया कि लंग्स के वो हिस्से जो काम नहीं कर रहे थे वहाँ पे भी ऑक्सीजन जानी शुरू हो गई, वो फैलने शुरू हो गए। थोड़ा सा क्या हो गया ना, जैसे सब समझो कि एक चीज़ गठरी बन गई है और आपको उसको खोलना है, या आपकी शर्ट है वो कहीं पे प्रेस है कहीं पे प्रेस नहीं है, ठीक है। अब उसको आप क्या करोगे, कभी कभी ऊपर प्रेस मारोगे, कभी उसको उल्टा करके प्रेस मारोगे, कभी सीधा करके, जिससे कि वो एक जैसी प्रेस हो जाए हमारी शर्ट। तो यही हाल इस लंग्स का है कि लंग्स कहीं पे दबा पड़ा है, कहीं पे काम कर रहा है, कहीं पे बलगम जमा हुई पड़ी है, तो वो एक पोजीशन में ठीक से हो नहीं पाता। एक तरह की ये फिजियोथेरेपी कह लो, फिजियोथेरेपी में भी यही करते हैं हम, पीछे मारते हैं, छाती पे मारते हैं, उसकी एक्सरसाइज कराते हैं। तो ये उन पेशेंट्स के लिए है जहाँ पे ऑक्सीजन लेवल कम है लेकिन पेशेंट होश में है और बीपी पल्स भी ठीक ठाक है, कोई ज़्यादा गड़बड़ नहीं है, तो उनके लिए ये है अवेक प्रोनिंग, जहाँ पे हम पोजीशन चेंज करते रहते हैं। साथ में कई बार बाईपेप लगा देते हैं, कई बार सी पैप लगा देते हैं, कई बार सिंपल ऑक्सीजन लगा देते हैं, कई बार हाई फ्लो नेजल कैनुला होते हैं जो हर जगह अवेलेबल नहीं होते, तो उनके थ्रू ऑक्सीजन हाई दी जाती है। तो इसमें देखा गया कि ऑक्सीजन इंप्रूवमेंट हुआ और कई बार टेम्परेरी इंप्रूवमेंट हुआ, कई बार परमानेंट इंप्रूवमेंट इंप्रूवमेंट भी हुआ। जैसे कि जब आप पेशेंट को उल्टा पेट के बल लिटा दिया, फिर आपने तिरछा लिटाया, मेन होता है सुपाइन पोजीशन, जब आप उसको सीधा लिटाएंगे क्या तब भी ऑक्सीजन उसकी मेंटेन रहेगी? बस यही देख रहे हैं। अगर उसकी सुपाइन पोजीशन में भी ये मेंटेन रहे 10-12 घंटे करने के बाद, 15 घंटे करने के बाद इंप्रूवमेंट हो जाए, तो इससे अच्छी कोई बात ही नहीं दोस्तों, क्योंकि एक पेशेंट आपने बचा लिया वेंटिलेटर पर जाने से। क्योंकि वेंटिलेशन वेंटिलेटर पर डालना कोई आसान काम नहीं होता दोस्तों। उस पर इंट्यूबेट करने में डॉक्टर को भी हेल्थ का बहुत रिस्क होता है, इवन पेशेंट को भी बहुत रिस्क होता है, क्योंकि वेंटिले वेंटिलेटर की अपनी ही कॉम्प्लिकेशन काफ़ी है, उसको मैनेज करना आसान नहीं होता। तो इसलिए ये अवेक प्रोनिंग नाम का एक पोजिशनल वो है, बॉडी की पोजीशन चेंज करते रहते हैं विद ऑक्सीजन या with BiPAP with CPAP. Results अच्छे हैं और उम्मीद करता हूँ कि शायद ऐसी कोई नई नई टेक्निक आती रहे जिससे कि हम पेशेंट को ज़्यादा दुख दिए बिना, खुद को भी ज़्यादा दुख दिए बिना, बिना किसी खतरे के हम उसको बचा लें, ठीक है। तो ये थी। और 14% पेशेंट होते हैं कोविड के जिनको ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है, ये भी मैं आपको बता दूँ, 14%। तो कैसा लगा ये टॉपिक? थोड़ा सा मेडिकल था, लेकिन मेरा बताना ज़रूरी था कि मैं चाहता हूँ कि कोई भी नई चीज़ आए आप तक मैं ज़रूर लेकर आऊँ। और अच्छा लगा हो तो इस बंदे को थोड़ा सा सब्सक्राइब कर देना, थोड़ा सा लाइक कर देना, थोड़ा सा शेयर कर देना। ये एक नया कंसेप्ट है आप लोगों के लिए, हालांकि ये पहले भी होता रहा है, लेकिन ये शायद कोई डॉक्टर जो नए डॉक्टर हैं अभी बन रहे हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए भी एक अच्छी बात है कि वो पढ़ें इसको, अवेक प्रोनिंग क्या होती है, ठीक है। Thank you very much. और आपका अपना DR NAVNEET KALRA। आज कोई गाना नहीं गाऊंगा यार, हाँ टॉपिक ऐसा था नहीं गाने लायक। Bye, thank you very much, bye.